तो जय हिंद दोस्तों, मैं हूं विवेक और आपका स्वागत है मेरी इस नई वीडियो में, जिसमें हम कंपैरिजन करेंगे पाकिस्तान में आने वाली wagon R और भारत में आने वाली wagon R. हम देखेंगे इन दोनों में क्या ही डिफरेंस है और क्या-क्या खामियां हैं और क्या-क्या इनके इंजन स्पेक्स हैं और क्या ये दोनों अच्छी गाड़ी हैं कि नहीं है। भारत में तो wagon R इतनी प्रचलित है कि इसकी बहुत ज़्यादा यूनिट बिकती हैं और ये हर दूसरे से तीसरे घर में ये wagon R दिखाई दे जाती है। लेकिन पाकिस्तान में भी wagon R को उतना ही पसंद किया जाता है। पाकिस्तान की बात करें तो wagon R 2014 में लॉन्च हुई थी और तब से लेके अब तक एक ही वेरिएंट आ रहा है। मतलब कि वेरिएंट का मतलब है तब से लेके अब तक एक ही शेप आ रही है wagon R की, वी एक्स आर और वी एक्स एल, इन दो वेरिएंट में वो पाकिस्तान में आती है एक हज़ार सीसी इंजन के साथ में, जिसमें कंपनी करीब करीब आपको 16 से 17 का माइलेज क्लेम करती है। गौर करिएगा मेरी इस बात को, पाकिस्तान में भी ये गाड़ी सेम इंजन के साथ आती है लेकिन कंपनी 16 से 17 का माइलेज क्लेम करती है, जबकि भारत में इस गाड़ी की करीब करीब एवरेज है वो कंपनी 25 से 26 का क्लेम करती है, जबकि सीएनजी में 30 प्लस एवरेज है wagon R का। अब आप सोच सकते हैं पाकिस्तान में चीज़ों को कितना डाउनग्रेड करके बेचा जाता है। और जबकि इसकी कीमत की बात करें तो पाकिस्तान में ऑन रोड करीब करीब ये गाड़ी 19 लाख की पड़ती है। हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, 19 लाख की। जो हमारा इससे पहले वाला वेरिएंट आता था वो पाकिस्तान में अभी भी करंट वेरिएंट है। हालांकि भारत में अब तो बिल्कुल नया वेरिएंट आ चुका है। मैं अभी आपको दिखाता हूँ भारत में कौन सा वेरिएंट आ रहा है। ये देखिए दोस्तों, ये है भारत में नया वेरिएंट आ गया है। इसकी बिल्कुल नई शेप है जो जिसका डिज़ाइन बहुत अच्छा है। ये दो, दो इंजन स्पेक्स में आती है, 1000 सीसी और 1200 सीसी। अब ये, ये गाड़ी जो है ये अरीना, भारत में एक अरीना शोरूम है, उसके ज़रिए आपको मिल सकती है। इस गाड़ी की बात करें तो इसका एवरेज बहुत अच्छा है, इसका डिज़ाइन लुक्स बहुत अच्छा है। हालांकि बिल्ड क्वालिटी में ये कहीं मात खा जाती है, फिर भी सेफ्टी, सेफ्टी की बात करें तो इसमें A B S, A B D, दो एयर बैग्स हैं। जबकि पाकिस्तान में वही पुराना डिज़ाइन, अभी भी पाकिस्तान में वही पुराना डिज़ाइन है जो हम लोग, हम लोगों को देखने की आदत है या जो हम लोग पहले देखते थे। पाकिस्तान मतलब हम लोगों का भाई समझ लीजिए, आप क्या ही बोलेंगे, लेकिन फिर भी पाकिस्तान की गाड़ियाँ अभी भी इतनी ख़राब हैं, इतनी गंदी, मतलब जो हम लोग यहाँ पे सपोज जो हमारी गाड़ियाँ 3 से 4 लाख की, 4 लाख की मिल जाएगी, वो गाड़ी वहाँ पे आपको 15 लाख के करीब की मिलेगी। ये देखिए, ये है भारत में आने वाली wagon R 2019 का वेरिएंट का मॉडल। और यहाँ भारत की स्टाइलिश इतनी सात, सात इंच की इंफोटेनमेंट स्क्रीन मिल रही है, इतना ज़्यादा इसमें स्पेशियस मिलता है, मतलब क्या मैं बताऊंगा आपको, इन क्या ही कंपैरिजन बनता है, क्योंकि वो पहले वाला शेप था भाई, नया शेप तभी तो लॉन्च होगा ना जब वो पहले वाले शेप को थोड़ा आदमी पसंद ना करने लगेगा। हालांकि पहले वाले शेप को भी पसंद करता है, लेकिन पुराना शेप पुराना शेप ही होता है। अब ये देखिए, ये गाड़ी है पाकिस्तान में आने वाली, इसका जो शेप है वो पहले जैसा ही है, मतलब कोई भी चेंज नहीं। आप समझ सकते हैं 2014 से लेके 2022 आ गया, 2022 कितना समय हो गया, आप एक बार गौर करिए।
चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, इक्कीस, बाईस, करीब करीब आठ साल से सेम मॉडल आ रहा है, लोग बोर नहीं हो जाते होंगे। अब यहाँ देखिए नया wagon R आया है जिसमें आपको इतना स्पेशियस कैबिन मिलता है, मतलब कि आप देख सकते हैं यहाँ पे पीछे तीन बंदे आराम से बैठ सकते हैं और आगे दो लोग इतनी आसानी से बैठ सकते हैं। इंजन की बात करें तो इंजन वैग और इंजन की बात करें तो इंजन पाकिस्तान में जो इंजन आता है भारत वाले इंजन से सेम है, लेकिन फिर भी पाकिस्तान में गाड़ी ये माइलेज निकाल के नहीं देती। माइलेज पाकिस्तान में करीब करीब सत्रह से अठारह का क्लेम किया जाता है, जबकि भारत में जो wagon R का एवरेज है वो अमूमन 25 से 26 निकल के आता है और कंपनी क्लेम खुद 26 का क्लेम करती है। और सीएनजी वाले वेरिएंट में जाए तब तो बिल्कुल आप आपको लगेगा कि आप समझिए बाइक के रेट में कार चला रहे हैं। और पाकिस्तान की गाड़ियाँ पता नहीं क्या ही है, इतनी महंगी हैं। हालांकि पाकिस्तान में रेट भारत से दुगने हैं, लेकिन फिर भी सत्रह लाख केवल wagon R के लिए नहीं, ये सही प्राइस नहीं है। और wagon R Bharat की देखिए अभी वाली शेप है, चलिए ठीक है प्राइसिंग की बात अपनी अलग जगह है, लेकिन पाकिस्तानियों को भी तो कुछ लाभ मिलना चाहिए। अभी पाकिस्तान को भी तो थोड़ा नई शेप का मज़ा मिलना चाहिए, लेकिन नई कंपनी अभी भी पाकिस्तान में वही गाड़ी वही शेप वैसे ही लॉन्च कर रही है। हालांकि भारत में जो इससे पहले वाला शेप आता था वो बिल्कुल डिट्टो सेम था पाकिस्तान वाले वेरिएंट से, लेकिन अभी तो अंतर आ गया ना। अब सुजुकी पाकिस्तान को समझना चाहिए कि पाकिस्तानियों को भी अच्छी मॉडल मिलना चाहिए, जबकि वहाँ पे दिक्कत ये है ना कि कंपटीशन नहीं है। पाकिस्तान सुजुकी के टक्कर में कोई दूसरी गाड़ी नहीं आती, जिससे कि पाकिस्तान अपने पाकिस्तान की जो सुजुकी है वो मनमानी कर पाती है। आप वहाँ की दूसरी गाड़ियाँ भी देख सकते हैं, बिल्कुल ऐसी ही हैं, जो एक बार आ जाता है वैसा का वैसा रहता है। हालांकि अब भारत की इसका wagon R का डैशबोर्ड देखिए, आपको बिल्कुल नहीं समझ में आएगा कि ये कोई ऐसा लग रहा है जैसे कोई लग्जरी गाड़ी का डैशबोर्ड है। सात आठ इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम, स्टीयरिंग पे कंट्रोल्स, एसी और सबसे बड़ी बात ऑटोमेटिक आपको ट्रांसमिशन मिलेगा, जिससे आपको सिटी हो या कहीं पे भी हो चलाने में गाड़ी को मज़ा आएगा। मतलब आप समझ सकते हैं कि भारत में छः से सात लाख रुपए या पाँच लाख मानिए आपको ऑटोमेटिक गाड़ियाँ मिल जाएंगी, जबकि अगर पाकिस्तान में आप जाएंगे तो आपको बीस लाख रुपए से ज़्यादा देने पड़ेंगे केवल ऑटोमेटिक गाड़ी के लिए। मेरी वीडियो यह थोड़ी सी भी पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और बताएं कि पाकिस्तान मस्त है या भारत। वैसे मामले में नहीं, गाड़ियों के मामले में। गाड़ियों के मामले में आपको बताना है कि पाकिस्तान में अच्छी गाड़ियाँ आती हैं या भारत में, और ये जो भारत की गाड़ियाँ आती हैं ये पाकिस्तान में लॉन्च होनी चाहिए कि नहीं लॉन्च होनी चाहिए। अब पाकिस्तानी लोग समझें, अब हम क्या ही कर सकते हैं, वो इतनी बड़ी कंपनी है, क्या बोलेंगे हम। लेकिन हमारे बोलने से भी ये गाड़ियाँ झुक सकती हैं, पाकिस्तान को भी, हमारे भाइयों को भी अच्छी गाड़ियाँ मिल सकती हैं। अगर आप मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को शेयर करें पाकिस्तानी भाइयों के साथ में। Thank you. और प्लीज़ मुझे सपोर्ट बना के रखें, आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। धन्यवाद दोस्तों। और हाँ, कमेंट में जय हिंद, भारत माता की जय लिखना मत भूलिएगा। धन्यवाद।